Chapter means of transport, इसका पार्ट सेकंड चल रहा है हमारे। ये वर्ड मीनिंग है आज। पहला वर्ड मीनिंग क्या है? Steamer. S T E A M E R, steamer means होता है जहाज। सेकंड है yacht, Y A C H T, yacht means नौका। Third, third carry, C A double R Y, carry means ले जाना। Fourth passenger, P A double S E N G E R, passenger means यात्री। फिफ्थ है huge, H U G E, huge means होता है बड़ा। C O R T, port means बंदरगाह। Load, L O A D, load करना यानी चढ़ाना। नेक्स्ट है unloading, U N L O A D I N G, unloading का मतलब होता है उतारना, सामान को उतराई करना तो उतारना भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है expensive, E X P E N S I V E, expensive, expensive means होता है महँगा। Available, A V A I L A B L E, available होना, उपलब्ध होना। Airport, A I R P O R T, airport means होता है हवाई अड्डा। नेक्स्ट है international, I N T E R N A T I O N A L, international, international means अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय होता है तो इंटरनेशनल, नेशनल राष्ट्रीय होता है हमारा और इंटरनेशनल होता है अंतरराष्ट्रीय। ओके स्टूडेंट, तो ये आज की वर्ड मीनिंग है। जैसे आप डेली अपना वर्क करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी नोटबुक में इसे नोट करना है। ओके हाँ स्टूडेंट्स, हमारा जो Means of transport चल रहा है उसमें हम लैंड transport को पहले पढ़ चुके हैं। तो आज हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है वाटर transport. आप सबने यहाँ तक कि टिक मार्क में लगा रखा होगा और आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है वाटर transport. तो वाटर यानी पानी जो वाले परिवहन कौन से होते हैं, साधन कौन से हैं जो पानी में चलते हैं। Means of water transport move on water. Means of water transport यानी पानी वाले जो परिवहन होते हैं उनका माध्यम क्या है, मतलब है इससे मूव ऑन वाटर, जो पानी पे चलते हैं। तो पानी में चलने वाले पानी के परिवहन या साधन।
Ships, boats, ferries and steamers are common means of water transport. Ships होती है यानी जहाज़ होते हैं, बोट्स होती हैं, नावें होती हैं, फेरीज होती हैं, ये भी हम नावों के रूप में कह सकते हैं। एंड स्टीमर्स होते हैं, जहाज़ होते हैं, are common means of water transport. ये सामान्य माध्यम होते हैं जो पानी में चलते हैं। ओके, तो ये पानी में चलने वाले साधन होते हैं जो कि जनरली आपने देखा है, इन सब के बारे में सुना भी है। Boats, yacht and steamers are some means of water transport that move in rivers. जो नावें होती हैं, छोटी नाव होती है और स्टीमर्स होते हैं, जहाज होते हैं। सम मीन्स कुछ माध्यम है पानी में परिवहन के, जो ट्रांसपोर्ट होते हैं, पानी में चलने वाले जो परिवहन है, साधन है, डेट मूव इन रिवर, जो किस में चलते हैं, नदियों में चलते हैं, है ना, क्योंकि जहाँ ज़्यादा पानी होगा वहीं पर तो मूव करेंगे, तो मूव इन रिवर्स, नदियों में चलते हैं। Ships carry passengers and huge quantities of goods to other countries. जहाज कैरी करते हैं, कैरी मतलब लेके जाते हैं, पैसेंजर को लेके जाते हैं, यात्रियों को लेके जाते हैं, एंड ह्यूज और बड़ी क्वांटिटीज और मात्राओं में गुड्स को, सामानों को अदर कंट्रीज में भी लेके जाते हैं। तो जहाज क्या क्या काम, बड़ी मतलब बहुत जो बहुत संख्या में क्वांटिटी जो मात्राएं होती है सामान की, उनको भी दूसरे देशों में लेके जाते हैं। Ships need a port for loading and unloading goods. Ships जो होते हैं, जो जहाज होते हैं, उनको नीड पड़ती है, नीड यानी आवश्यकता पड़ती है पोर्ट की, पोर्ट मीन्स बंदरगाह की, फॉर लोडिंग, लोडिंग यानी चढ़ाने के लिए, एंड अनलोडिंग करना गुड्स यानी जो सामान होते हैं उनको उतारने के लिए, तो उनकी उताराई के लिए भी उनको क्या होता है, इनके पोर्ट की यानी बंदरगाह की आवश्यकता पड़ती है। Mumbai port is India's biggest and busiest port. Mumbai बंदरगाह भारत का सबसे बड़ा और व्यस्ततम बंदरगाह है। तो मुंबई पोर्ट क्या है, भारत का सबसे बड़ा, बिगेस्ट सबसे बड़ा और बिजिएस्ट यानी सबसे व्यस्ततम बंदरगाह है। नेक्स्ट है एयर transport, यानी जो आकाश में चलने वाले परिवहन कौन से, तो transport that move in air are known as air transport. Means of transport यानी जो परिवहन माध्यम जो मूव करते हैं इन एयर, जो हवा में एयर मतलब मूव करते हैं, चलते हैं, आर नॉन एज वो जाने जाते हैं एज एयर transport, वो वायु यातायात के रूप में या परिवहन के रूप में जाने जाते हैं।
It is highly expensive transport. यह एक उच्च और एक्सपेंसिव transport यानी खर्चीला यातायात है या परिवहन का साधन है। वह हाईली यानी उच्च, खर्चीला, एक्सपेंसिव यानी महंगा होता है और transport यानी परिवहन का साधन है। The fastest means of air transport are aeroplanes and helicopters. The fastest means of air transport यानी सबसे तेज गति वाला माध्यम जो एयर transport है, वायुयान का जो यातायात का या परिवहन का, वो कौन से हैं? एरोप्लेन्स है और हेलीकॉप्टर्स हैं। यानी एरोप्लेन्स होते हैं हवाई जहाज और हेलीकॉप्टर्स होते हैं। Aeroplanes land and take off from the airports. Aeroplanes जो लैंड करते हैं, लैंड करना यानी वो अपने चलते हैं, ऊपर जाते हैं एंड टेक ऑफ करते हैं, उतरते हैं फ्रॉम द एयरपोर्ट्स. कहाँ पे? उनका जो हवाई अड्डा बना होता है वहाँ पे वो लैंड करते हैं, उतरते हैं और चढ़ते हैं वहाँ पे से, तो ना, तो take off from the airport. Helicopters are used to reach the places where airports are not available. Helicopters are used to reach यानी हेलीकॉप्टर्स का उपयोग किसके लिए किया जाता है? रीच यानी पहुंचने के लिए। प्लेन्स यानी जो स्थान होते हैं, reach the places, sorry reach the places यानी जो स्थान होते हैं where airports are not available, जहाँ पे बंदरगाह हवाई अड्डे नहीं होते, उपलब्ध नहीं होते, वहाँ पे क्या जाते हैं? हेलीकॉप्टर्स का उपयोग किया जाता है वहाँ पे उन स्थानों पे पहुँचने के लिए। तो आपने क्या समझा कि एरोप्लेन्स ज़्यादातर कहाँ पे टेक ऑफ करते हैं, अपने उतरते हैं एयरपोर्ट्स पे करते हैं और वहीं पर से वो लैंड करते हैं और टेक ऑफ भी वहीं पर करते हैं। जबकि हेलीकॉप्टर्स का हम यूज़ कहाँ कर सकते हैं? वैसे उन स्थानों पे कर सकते हैं जहाँ पे एयरपोर्ट्स नहीं होते। कई जगह ऐसी होती है कि जहाँ एयरपोर्ट्स हमें अवेलेबल नहीं होते हैं तो वहाँ पे हेलीकॉप्टर्स का यूज़ किया जाता है ताकि वो आसानी से उन स्थानों पे कोई भी सुविधा को प्रोवाइड किया जा सके। तो रीच द प्लेसेस उन स्थानों पे पहुंचने के लिए उपयोग में किया जाता है where airports are not available, जहाँ पे हवाई अड्डे नहीं होते हैं। Means of transport have brought us closer to our dear ones. Means of transport जो ये परिवहन के माध्यम होते हैं, ये हमें ब्रॉट यानी लाते हैं, क्लोजर यानी करीब लाते हैं, our dear one हमारे जो प्रिय लोग होते हैं उनके करीब हमें लेके आते हैं। They are really the life lines of our country. They are really वे वास्तव में हमारे जीवन रेखाएं होती हैं हमारे देश की। वे वास्तव में क्या है? हमारे देश की जीवन रेखाएं हैं।
Okay student, तो आपने क्या पढ़ा कि जो हमारे Means of transport है उसमें हमने land transport, water transport, air transport के बारे में पढ़ा। तो देखिए हमारे वास्तव में अगर बाय the way transport नहीं होते तो हम कहीं पे भी जल्दी से इजीली हम नहीं जा सकते थे। तो इसलिए हमें transport की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है ताकि हम हैवी लोड्स को भी उनको ले जा सकते हैं और हमारे जो प्रिय लोग होते हैं उनके पास भी हम इजीली जा सकते हैं। तो इसीलिए हमारे लिए वास्तव में क्या है, ये हमारे देश की लाइफ लाइन्स होती है। ओके, तो आप यहाँ पे टिक मार्क कर लेंगे और इस वीडियो को वॉच करते हुए ये चैप्टर को अपने क्लियर करेंगे। Okay students, thank you.